नमस्कार मैं हूँ प्रग्या बिहारी न्यूज में आपका स्वागत है खबरों के ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर मुख्यमंत्री और राजेपाल ने दी शारदिये नवरात्री की बढ़ाई सारो किलो मीटर की यात्रा कर प्रवासी पक्षी पहुंचे भागलपुर बिहार का पहला फिस पार्ट खुला यहां डॉक्टर एपीजे अब्दल कलाम की जयनती आज भारत से मिली हार के बाद पाकस्तान टीम के डारेक्टर का बयान इसके साथ ही बरते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की और वस्तार से मुख्यमंत्री और राजेपाल ने दी शार्दिये नवरात्री की बढ़ाई आसे नवरात्री की शिरवात हो चुकी है ऐसे में बिहार के राजेपाल राजेंदर विश्वनात आरलेरकर और मुख्यमंत्र नितीश कुमार के द्वारा शार्दिये नवरात्री के अफसर पर प्रदेश एवं देश्वासियों को हार्दिक बढ़ाई एवं शुब कामनाई दी गई है पतादी के मुख्यमंत्र नितीश कुमार के द्वारा ट्वीट कर लिखा गया है कि शार्दिये नवरात्री के अफसर पर हादिक बढ़ाई एवं शुब कामनाई मादुर्गा शक्ती की अधिस्ठात्री देवी हैं नवरातरी के 9 दिन मादर्गा के 9 स्वरूपों के पूजा होती है मादर्गा भक्तों और शादकों में सक्ति का संचार, करुणा और परुपकार के द्वारा प्राणियों का खल्यान करती है नवरात्री पर सभी पारस प्रेम और आपसी सद्भाव भाईचारे एवं सांतिपुन तरीके से हरसोलास के साथ मिल जुलकर मनाए मही राजेपाल के द्वरा कहा गया कि सभी को शार दिये नवरात्री के शुब कामनाए एवं बधाई हजारों किलो मीटर की यातरा कर प्रवासी पक्षी पहुंचे भागलपुर बिहार के भागलपुर जिले में इन दिनों एक तरफ जहां गरुर का बसेरा है तो वहीं दूसरी और आस्ट्रेलिया, मंगोलिया, सहित कई देशों से प्रवासी पक्षी को काफी प्रचूर मातरा में उसके अनुसार का भोजनवा परिवेश का वातावरन मिलता है बिहार का पहला फिश पार्क खुला यहां कर आप केफेटेरिया में उसे बनवा कर इसका स्वाथ भी ले सकते हैं और साथ ही वोटिंग का भी आनंद ले सकते हैं अगर इसके शुल्क की बाद करें तो वर्तमान में इसका सुल्क 300 रुपए रखा गया है तो वहीं फिसिंग करने का सुल्क 50 रुपए आपकी जानकारी के पार्क में जाने के लिए 6 साल से उपर के बच्चों के लिए शिल्क नर्थारित किया गया है वहार की लाल बना शार्क टैंक ऑन्डिया सीजन तीन बताया टीवी सो ने अपने सोशल मीडिया हैंडल से दी है जिसमें बताया गया है कि शार्ख टैंक इंडिया थीन के तीसरे जज़ के रूप में अज़र इकवाल होंगे आपकी जानकारी के लिए बता दे कि अज़र ने दसवी तक की पढ़ाई कि संकंज शहर तगेरिया स्थित ओरि आगे बढ़ा रहे हैं मालमूग इंसौर्ट से एक न्यूज कलेक्शन अप है जिसके माध्यम से आप बिना ज्यादा समय व्यतीत कर देश-दुनिया के खबरों के बारे में जान सकते हैं जयनती पर पधान मंत्री नरंद्र मोदी के दोरा ट्वीट कर कहा गया है कि अपने विनर्बन वैवार और विसिष्ट वैग्यानिक प्रतीभा को लेकर जन जन के कहते रहे पुर्व राश्ट्रपती डॉक्टर एपी जे अब्दलकलाम जी को उनकी जयनती पर कोटी-कोटी जनकारी के बता दे कि डॉक्टर एपी जे कब्दलकलाम के दोरा कहा जाता था कि यदि आप और सफल होते हैं तो कभी हार ना माने क्योंकि फेल का आर्थ है सीखने का पहला प्रयास अंत नहीं है यदि वास्तम में एंड का अर्थ है प्रयास कभी नहीं मरता यदि आपको उ जोजना के तहत 46.26 करोड रूपे के खर्च से एक नए सीरे से विक्सत किया जाएगा इसके लिए टेंडर फाइनल कर दिया गया है और नर्मान एजनसी को जिम्मेदारी दे दी गई है पता दे के अगले महीने से यानिकी नवंबर से इसके नर्मान कारी के श्रवात हो जाएगे ताकि सब कुछ विवस्तित किया जा सके आम लोग जो गंगापत पर घूमने आते हैं उनके पैदल चलने के लिए 4-5 मीटर की जगह को इथावत रखा जाएगा और उसके बाद की दो मीटर की जगह पर वाइंडिंग जोन का नर्मान किया जाएगा वही वैंडिं धोने की जगह की विवस्ता पूरी की जाएगी जगह को शाफ सफाई पनाय रखने के लिए हर 50 मीटर पर डस्ट बीन रखे जाएंगे इन सभी कारियों को पूरा करने के लिए प्लानिंग तयार कर ली गई है NIC की तरच पर सक्षा विवाग गठित करेगा खुद की एजनसी विवागी संचिकाओं और उनसे संबधित कारे बाधित ना हो उसको लेकर सक्षा विवाग राष्ट्री सूशना केंद्र की तरच पर खुद अपनी एजनसी का गठन करेगा इस संबध में सक्षा विवाग के स्तर से सेंधांतिक सहमती बन गई है दरसल सक्षा विभाग डिजिटल प्लाटफॉर्म तयार कर रहा है ताकि वो अपना डेटा और फाइले सुरक्षित रख सके इस दिर्शा में सौफ्ट्वेर नर्मान किया जा रहा इसी तरह सक्षा विभाग एनाइसी से हटकर अपना पोटल गत्रित करेगा मालम हो कि अगर सक्षा विभाग ये काम करता है तो ऐसा करने वाला सक्षा विभाग यह सरकार का म curator का पेला माकमा होगा अब कॉंस्टेबल से जमादार रैंक में प्रोनती के लिए लिखित और स्तारी दक्षता परिच्छा देनी अनिवारी कर दी गई है बता दे कि यह परिच्छा केंद्रे कृत तरीके से होगी और इसके संचालन की पूरी जिम्यदारी राजकी अस्तित बिहार पुलिस अकादम होने वाले हैं इसके तहट पहले लिखित परिच्छा ली जाएगी और फिर स्तारी दक्षता परिच्छा ली जाएगी दोनों के अंकों को जोड़कर अंतिम परिनाम प्रकाशित क्या जाएगा वह इसमें पास होने वाले सभी कॉंस्टेबल की प्राप्त अंक के आधार पर सूची बनाई जाएगे और उसके आधार पर ही उनकी वर्यता तैह होगी इस बार की परिच्छा में वर्ज 2009 तक जिनकी बहाली हुई है वह इसमें शामिल होंगे अरवल में टेंपू से बरामत किया गया श्रा बिहार में पुन्रोप से सराब बंदी है से तो हम सभी वाकिफ हैं लेकिन इसके बावजूद भी आयत दिन हमें सराब तसकरी सिज्रे मामले सुनने को मिलते रहते हैं हालाके इन पर नकेल कसने के लिए उत्पात विवाग के ओर से जीतोर कोशिश की जा रही लेकिन इसके बावजूद भी इन मामलों में कुछ खास कमी देखने को नहीं मिल रही पतादी की ताजा मामला अरवल जले के करपी बंसी पक्की सरक पर करपी मटखान के समीब का है जहां करपी थाना के पुलस के द्वारा गुप्त सूशना के पर एक बिना नंबर प्लेट के टेंपू पर लोड भारी मात्रा में विदेशी सराब बरामत किया गया है और साथ ही एक व्यक्ति की गिरफतारी की गई है जिसकी पहचान चंदर कुमार के रूप में की गई है पतादी की टेंपू में से कुल 112.500 लीटर विदेशी सराब ब देशी आगया है बतादिक इस बात की जानकारी अनमंडल पुलिस पतादिकारी राजीव रंजन के दोरा प्रेस कॉंफरेंस कर दी गई है सरकारी नौकरी के तीन पद के लिए 58 की अनुसंसा सरकारी नौकरी का क्रेज युवां में हमीशा से देखने को मिलता रहा है बताद कि सूची को जारी कर आम लोगों से आगरा किया गया है कि वह इस सूची पर 31 ओक्टूबर 2023 तक अपना सुझाव दे मालमों कि जारी के गए सूची के आधार पर अध्यक्ष और नियाइक सदश्य के लिए 18-18 नाम है तो वहीं गैर नियाइक सदश्य के एक पद के लिए 22 न 14 ओक्टूबर से विजय दश्मी यानि की 24 ओक्टूबर तक रद कर दिया गया है हालाक इस दौरान विशेस परिसिती में मुख्यारे छोडने के पुर्व सिवल सर्जन के नुमती अनिवारे होगी मालमों कि प्रशासनिक अधिकारियों के दौरा दीकई जानकारी के नुसा 14 के बाद पटना इम्स में चात्रों को संबोधित करेंगी और 20 ओक्टूबर को गया केंद्रिय वीवी के दिक्षान समारों में शामिल होंगी और फिर गया से ही नई दिल्ली के लिए रवाना हो जाएंगी जेडियों छोड़ चुके दल्तनेता ललनपाश्वान के दोर जेडियों पार्टी को लेकर एक बड़ा दावा किया है उन्ओने कहा है कि पार्टी अपने मूल सध्धानतों से भटा गई है नितीश कुमार ने दलितों को बाटने का काम किया है उन्होंने कहा कि नितीश कुमार सवधान के खिलाफ काम कर रहे है बिहार में अनुसुजिजाती और जनजाती के आरक्षन को रोग दिया गया है बिहार में लगातार पाशवानों की हत्या हो रही ऐसे में बिहार में वही आज दुबारा वापस लोट रहा अब नरसंगार की जगह हत्या हो रही है उन्होंने ललन सिंग पर आरोप लगाते हुए कहा कि उन्होंने जद्यों को लालू यादव के यहां गिरवी रख दिया है अब लालू यादव नितीश कुमार के यहां नहीं आते बलकि नितीश कु सक्छकों के पक्च में खडि हुई बीजेपी पैहार सरकार के दौरा कुछ दिनों पहले ये घोषना की गई थी कि राज्य के चार लाख नियोजति सक्छकों को राज्य करमी का दर्जा मिया जएं इसी कड़ी में अब सिक्षकों को बीजेपी का साथ मिल गया है बतादी कि भाजपा विधान मंडल दल के नेता विजय सना और प्रदीश अध्यक समरार चौधरी का कहना है कि नियोजिस सिक्षक अपने अधिकार को लेकर संघर्श रथ हैं बीते 33 वर्षो से राची में सक्षावस सिक्षकों की इसिती लक्षन बनी हुई है ऐसे में अब बीजेपी की ओर से नियोजित सिक्षकों के हित में आवाज बुलंद करने की रनीती बनाई जा रही है भारत से मिलीहार की बाद पाकिस्तान टीम के डारेक्टर का बयान बीते दिन विश्व कब 2023 का बारवा मुकाबला भारत और पाकस्तान के बीच खेला गया जिसमें भारत ने पाकस्तान को साथ विकर से हारा दिया वहीं मैच के बाद पाकस्तान टीम के डारेक्टर मिकी आर्थर के दौरा प्रस कॉन्फरेंस के दौरान BCCI को लेकर एक बड़ा बयान दे दिया गया है उन्होंने कहा कि आज रात ऐसा नहीं लग रहा था कि यहां कोई ICCE इवेंट है मुझे लग रहा था कि कोई BCCI इवेंट है मैं ऐसे बहानी की तौर पर नहीं लेना चाहूँगा और मैं नहीं चाहता कि कुछ और कहूं ताकि मुझ पर फाइन लगाया जाए आपके जानकारी के लिवतादी के बीते दिन मैंच में जीत हांसल कर टीम इंडिया के दौर रिकॉर्ड आटवी बार पाकस्तान के खिलाफ विश्व कप मैंच अपने नाम किया गया है सबसे पहले पाकस्तान की टीम की ओर से बल्ले बाजी करते वे भारतिय टीम को 191 रन का लक्ष दिया गया जिसका पीछा करते वे रोहत सर्मा के अगवाई वाली भारतिय टीम के दौरा तीन विकेट के नुकसान पर 30.03 ओवर में लक्षे हासल कर लिया गया मालम हो कि पाकस्तान टीम वंडे वल्ड कप में भारतिय टीम के खिलाफ कभी जीत नहीं पाई है जानी आज बिहार में क्या है पिट्रोल डीजल के रेट बिहार में आज यानी रविवार को पिट्रोल डीजल के रेट जारी केगस के बाद राजधानी पटना में आज पिट्रोल 107.74 और डीजल 94.5 एक रुपए प्रति लिटर में मिल रहा है भागलपुर में पिट्रोल का रेट सबसे आदा किसंद गंज में हैं जहां पिट्रोल 109.73 रुपए प्रति लिटर और डीजल 96.34 रुपए प्रति लिटर की दर से मिल रहा है बीतर दिन हमायद पूछे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों नपनिजाब हमें हमारी कॉमन सक्षन बॉक्स में लिख कर दिया है और अगर आप फेस्बूक से देखे हैं तो पेस को फॉलो करना ना भूले धन्यवाद